असलाम वालीकुम एवरीवन वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल जावा स्क्रिप्ट से लेटिड यह टूटोरियल है इस टूटोरियल में हम एरे के सप्लाइस मेथड की बात करने वाले हैं डेफिनेशन देखते हैं यूज्ट फॉर एडिंग रिमोविंग एलिमेंट फ्रॉम एरे सप्लाइस मेथड आवर राइट दी ओरीचनल एरे सप्लाइस मेथड आरे के लिए यूद होता है कि यहाईर मेह और के वालियो को रिमूव करना के न인지 quién हो या एकराइट करने करने कलिए अगर वालियो को उस्यलि उसका के स्टार्टिंग में वालियो को एड कर कर nothin कर सकते हैं है सब्सक्राइब करेंगे तो आप कहीं से भी वैली को एड़ कर सकते हो तो एक एरे है एड्यूकेशन के नाम से और इसमें जो भी वैल्यू एरे में आप स्टोर करोगे वह किसी ने किसी अंडेक्स पे स्टोर होगी फर्स्ट वैल्यू होगी यहां पे स्टोर वैल्यू है तो जीरो एक्स पे स्टोर होगी सेकिंड वैल्यू है स्टोर करते हो इसको एलिमेंट भी बहुते हैं तो एक वैल्यू के बाद आपके पास कॉमासे बात करोगे यह एक करोगे area ka name dot supply उसमे थ्री परिमीटर हम पास करते हैं फिरिमिटकर यहां पर थ्री है यह हमरे पास होते है required अब जो first parameter pass करते हो वो बताते हो किस position से किस index से आप value को add करना चाहते हो और remove करना चाहते हो यहां पर 3 है अगर मैं 3 pass करूंगा इसको तो यहां पर 3 index से मेरी values यहां पर 3 index पर कौन सी value BCS इस position और इसके बाद जितने भी element है remove हो पर 2nd parameter pass करता हो तो 2nd parameter और 3rd parameter option रहुता है मैं बताता है कि आप कितने values को remove करना चाहते हो और 3rd आपके adding के लिए अपने कितनी वैली को add करना है practically देखते हैं, फर्स्ट index आपको position बचाते हो किस पोजिशन से आपने value को add करना है remove करना है, सेकिंड कितनी वैली इसको रिमूव करना जाते हो अगर आप सेकिंड उठर नहीं दोगे अगर आप एक ही पेरामिटर पास करोगे तो उसी अंडेक्स से जायरे में जितनी भी वैली होगी रिमूव हो जाएंगी तो शुरू करते हैं प्रैक्टिकलिक वार एजुकेशन और प्रैक्स कर कितनी और प्रैक्स स्यट असे ऴस्त नै ब्स एमस और एंफिल ठीक है यह एक लिए है मैंने array अब आप इने इसको use किस तरह करना है supplies method को education dot supplies कि मैंने बताया था first index जो होता है अगर यहां पर to दोओंगा तो to index मेरे पास values क्या है अगर मैं document.write करके आपको पहले output दिखा देता हूं document.write अगर इससे पहले मैं क्या कर देता हूं education dot supplies इसमें only मैं सिरफ index पास करता हूं जो मैंने बताया है अगर आप एक index करते हो पोजीशन बताते हो किस पोजीशन जाब value एड करना चाहते हो या रमूव करना चाहता हूं मैं यहां पर बताता हूं तो टू अंडेक्स पे मेरे पास कौन सी वैल्यू है SSC जीरो अंडेक्स पे है HSC वन अंडेक्स पे BCS क्यों नेक्स है इस अंडेक्स से इस पोजीशन से तमाम values remove हो जाएंगे array में BCS और इसके बाद जितनी वैल्यू रमूव हो जाएंगे मैं रिफ्रेश किया तो यह देखिए BCS और इसके बाद जितनी वैल्यू से आरे में रमूव हो जाएंगे अब सेकिन उठ्रड अंडेक्स की बात करते हैं सेकिन अंडेक्स आप बताते हूं कितने के अंगे अब करना है मैं यहां पर कर देताँ हूं zero गिउत्यों को में रमूव जाता हूं और वैल्यूज को एड करना जाता हूं उर वैंह अ बी ऐसस स मैंने टू अंडेक्स पोजिशन बताई इस इंडेक्स पर इस वैल्य उसको एड कर दो बीसी इस को और रूमूव कितनी अलिमन करते हैं कि किसी को भी नहीं तो 2 SSC zero index पे है Hs two index पे है लिए इसके बाद two index पे BCS और BCS के जगए पर BSCSF और BCS इस से आगर जितने भी index बहुत हो दिख्करerek वैल्यू स्टॉर हो जागी मैंने refresh किया तो देखिए SSC zero index पे है पर बी टू अंडेक्स पर बीसी एस स्टोर हो गया और बीसी एस आगे ठाट अच्छ पर चला गया ऐसे वैल्यूज चली गई है अगर पास वैल्यो और हो करेंगे हैमकर मेरे पास यह अगर मैं आप आप न्रिग्णल Len Gregory प कितनी वैल्यों है अगर यह बीडिए और बीडी इससे मुझे 3 रिमॉँव आप निए बी इस और वैलि ऑडिर्व और मीज रिफ्रेश्ट करता हूं तो आप देखिए SSC, HSC उससे बाद BCS, BS, BCOM remove हो चुका है और इसकी जगह पे BSCS add हो चुका है तो आप फर्स अंडेक्स आपका बताते हो कि आप किस पोजीशन से values को add करना चाहते हो या remove करना चाहते हो अगर आप values को add कर अकेल अंडेक्स दोगे एक इंडेक्स उसी इंडेक्स पे त्माम values remove हो जाएंगी सेकिंड और थर्ड दोनों उप्शन लोते हैं आप value को किस index से remove करना कितनी value remove करोगे मैंने अगर रहां पर 3 दिया तो जो मैंने फर्स अंडेक्स दिया इस index से 3 values remove हो जाएंगी अगर मैं 0 दूंगा तो कोई भी value remove नहीं हो जाएंगी और आप multiple values को भी add कर सकते हो ठीक है तो अभी मैंने 0 किया तो कोई भी value remove नहीं होगी अब हम देखते है slice method तो यह क्या करता है original array को यह supplies method आवराइट करता है slice method यह copies element from array आप array में से कहीं से भी values को copies कर सकते हो return them as a new array यह एक array new array return करता है आप जब copy करोगे तो आपका original array रहे गई जबके supplies method हमने जो पढ़ा वह array को आवराइट करता है does not change the original array वैसे ही आपका एक array है जैसे पहले हमने एक array लिया और select आप जब इसको use करते हो तो आप एक variable हो कि वह और selected cities is equal to city वैसे variable का name.slice इस पर two parameter आप पास करते हो फर्स रखते हो तो starting position कि पोजिशन से आप value को copy करना चाहता हो और second parameter ending position आप किस index से किस index तक value को copy करना चाहता हो किस index से और किस index तक starting index और ending index लेकिन आपका जो ending index होगा उस से minus 1 तक value copy होगी वह index आपका value को copy नहीं होगा देखिए slice does not include end index parameter प्रैक्टिकल हम देखते हैं मैं यहाँ पर कर देता हूँ एक वार एडियो एक इस इक्वेल टू इस पें तू परेमिटर हम पास करते हैं किस किस index से आपने वैलियू को को कॉपी करना है और सैकिंड किस index तक value को कॉपी करना है और लास्ट यू आपका index होगा उसकी वैलियू कॉपी नहीं होगी कि माइनस वन तक को वैलियू कॉपी होंगी तो यहां पर मैं कर देता हूँ वान कोमा थ्री वार एड्यूकेशन इस इक्वेल टू एड्यूकेशन डॉट स्लाइस चेक करते हैं यहां पर आया कर देखिए अभी तक मुझे औरीजिनल है रही दिखा रहा है तो मुझे यहां पर यूज करना है इडी यू इससे पहले मैं बता दूँ आपको अब देखिए मैं यहां पर पहले वैलियूस को पूरे आयरे को प्रिंट आउट कर लेता हूं डाकुमेंट डाट राइट एड्यूकेशन और यहां पर मैं बी आर्टेक्ट लगा के लाइन ब्रेक कर देता हूं प्लस बी आर्ट अब मैंने यहां पर क्या कर दिया है सब्सक्राइब करने के लिए यूज होता है यह अगर आप सिर्फ स्लाइस लिख होगे तो आपका एरे का पूरा क्लोन आपको रिटर्न कर देगा अगर आप अंडेक्स की नहीं देते है मैंने रिफ्रेश किया तो यह देखो पूरे का पूरा एरे सेम कॉपी हो गया अगर आपको कहीं से भी वैलिस को कॉपी करना है तो आप टू करमेटर पास करते हो फर्स यह की रेको पास तैस्य क्या यह ताक आपका को पी कोणे को चौर्श कि एपकी से जीरो BCS आपका 2 index पे है, BS किस index पे है, 3 index पे, अब last जो index है हमारे पास 3 है, तो इससे माइनिस एक 1 copy करेगा, तो means कि 2 index पक value copy करेगा, तो 3 दोगे तो 2 index पक copy करेगा, 4 के दोगे, तो 3 तक 5 दोगे, तो 4 तक copy करेगा, तो इसने मुझे SSC BCS को copy कर दिया, अगर मैं यहाँ पर 5 करता तो 5 index को मेरी value कौन सी store है, SSC 0, HSC 1, BCS 2, BS 3, BCOM 4, MS 5, तो MS 5 ते मुझे 4 तक यह value copy करके देगा, तो मुझे BCOM तक copy, इसकी copy मिल जाएगी, मैंने refresh किया, HSC BCS, BCS, BCOM, यहाँ तक मुझे इसकी value इसने copy करके मुझे दे दी, तो यह तो slice method, आप copy करने के लिए यूज करते है, element क कहां से हमने values को copy करना है, और supplies method क्या करता है, जो हमने से पहले supplies method की है, array में से value को add करने के लिए, या remove करने के लिए, तो वो क्या करता है, array को overwrite करता है, जो आपका original array होता है, उसी में से value को add कर रहा है, remove कर रहता है, जबकि जो slice method जो हमने अभी देखा है, यह क्या करता है आपको कॉपी करके रहे ही रिटर्न करते हैं आपको जो रिजिनल आ रहे हैं वह भी सेम ही रहता है